अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब? मैं आप सबको YouTube channel English Literature पर welcome कहती हूँ। आज के इस वीडियो के अंदर हम जो टॉपिक कवर करने जा रहे हैं that is Lajwanti, जिसको लिखने वाले हैं Rajinder Singh Bedi। ये एक शॉर्ट स्टोरी है। अब Rajinder Singh Bedi कौन है, कहाँ से बिलोंग करते थे, इनका राइटिंग करियर क्या था, राइटिंग स्टाइल क्या था, इनके वर्क्स कौन से थे, इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट थीम्स कौन से हैं। In short Rajinder Singh as a writer हम लोग कंप्लीट डिस्कस कर चुके हैं प्रीवियस लेक्चर के अंदर। अगर आपने वो लेक्चर नहीं सुना, लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करके आप उस लेक्चर को अप्रोच कर सकते हैं। और अगर आपको कोई भी लेक्चर नहीं मिलता तो मैंने हर लेक्चर की प्लेलिस्ट बनाई होती है, आप प्लेलिस्ट में जाएंगे आपको टॉपिक के नाम के साथ सारे के सारे लेक्चर सीक्वेंस में मिल जाया करेंगे, ठीक है। तो एनी how time को वेस्ट किए बगैर जो हमारी आज की शॉर्ट स्टोरी है वो हम करते हैं शुरू। Lajwanti. Lajwanti क्या होता है? बेसिकली ये एक फूल होता है और ये ऐसा फूल होता है जब भी इस फूल के ऊपर हाथ लगाया जाए ना तो ये फूल मुरझा जाता है उसी टाइम पे, बहुत सेंसिटिव होता है, बहुत ही सॉफ्ट होता है। तो जो हमारा टाइटल है उसकी सिग्निफिकेंस की बात करें तो राइटर ने स्टोरी का टाइटल Lajwanti क्यों रखा? नंबर वन, हमारी जो स्टोरी के अंदर एक फीमेल करेक्टर है उनका नाम Lajwanti है, तो टाइटल उनके करेक्टर को रिप्रेजेंट कर रहा है। एंड नंबर टू, जैसे कि मैंने बताया कि Lajwanti ऐसा फूल होता है जिसके ऊपर हाथ लगाया जाए तो वो फ़ौरन ही मुरझा जाता है। तो यहाँ पे बताया गया है कि जो इंसान के दिल होते हैं ना वो भी नाजुक से होते हैं, कमज़ोर से होते हैं, जिनके ऊपर जब ट्रॉमा, पेन, सफरिंग्स होती हैं ना, उन ट्रॉमा, पेन्स और सफरिंग की बेस पे वो दिल भी टूट जाते हैं, कमज़ोर पड़ जाते हैं, ठीक है। ये पॉइंट टू था। And then point number three, title जो है वो फेमिनिस्टिक भी है। किस तरह से? Lajwanti यहाँ पे फीमेल को भी यानी कि ओवरऑल विमेन को भी रिप्रेजेंट कर रहा है। यहाँ पे बताया गया कि जब विमेन होती हैं वो भी बहुत फ्रेजाइल, बहुत नाजुक और बहुत सॉफ्ट होती हैं। जब उनको अबडक्ट किया जाता है, उनको रेप किया जाता है, वो टूट जाती हैं। जब एक आदमी उनके ऊपर हाथ उठाता है तो उनके मुंह के ऊपर निशान बन जाता है कि इतनी वो नाजुक, इतनी वो नरम होती हैं। और यहाँ पे हम थ्रू एंड थ्रू स्टोरी में देखने भी वाले हैं कि स्टोरी जो है फेमिनिस्टिक है, अपनी पूरी मतलब स्टोरी जो है फेमिनिज्म के सेंस में लिखी गई हुई है कि राइटर बताता है कि जो सोसाइटी है वो बहुत क्रूअल ट्रीटमेंट करती है विमेन के साथ, पार्टीशन होती है या वॉर होती है, कुछ भी होता है तो होता है क्या उसके अंदर जो विमेन है उनको जो ओपोनेंट होते हैं, जो दूसरी पार्टी होती है, एक तो अबडक्ट कर लेती है, दूसरा रेप भी करती है, तीसरा एक्सप्लॉइट भी करती है, चौथा वीमेन के अपने हस्बैंड उनको एक्सप्लॉइट करते हैं, मार्जिनलाइज करते हैं, सब्जुगेट करते हैं, अब्यूज़ करते हैं, मारते हैं, हाथ उठाते हैं उनके ऊपर। और इसमें यह भी दिखाया गया है स्टोरी के अंदर कि जो विमेन है उनको पता है कि उनकी शादी होगी तो उनके शौहर उनको मारेंगे ही। और औरतें ये भी कहती कि मैं जो हूँ ना एक शहर वाले आदमी के साथ शादी नहीं करूँगी क्योंकि उनके जो बूट होते हैं वो बहुत भारी होते हैं, मेरी कमर बहुत पतली है, टूट जाएगी। यानी कि मेंटेलिटी ऑलरेडी सेट है। और ये सारी मेंटेलिटी, ये सारा कुछ दिखाया है राइटर ने इस स्टोरी के अंदर। और एक्सप्लॉयटेशन ऑफ विमेन के इशू को हाईलाइट किया है, अबडक्शन ऑफ विमेन के इशू को हाईलाइट किया है, रेप्ड ऑफ विमेन के इशू को हाईलाइट किया है और बताया जाता है कैसे एक औरत को तोड़ दिया जाता है। ठीक है, तो ये Lajwanti की टाइटल सिग्निफिकेंस है जो कि अब आपको समझ आ चुकी होगी कि किस तरह से Lajwanti जो है वो रिलेट किया गया है ओवरऑल विमेन के साथ। और इसमें एक स्टोरी के अंदर करेक्टर है Lajwanti जिसने बहुत सारी ट्रॉमास, बहुत ज़्यादा सफरिंग्स फेस की हैं। ये सारी स्टोरी उसके बारे में। क्लियर? तो अब हमने टाइटल सिग्निफिकेंस तो डिस्कस कर ली, इसका मैं हिस्टोरिकल बैकग्राउंड बता दूं किस कॉन्टेक्स्ट में लिखी गई है। आ, हम सबको ही पता है कि सब कॉन्टिनेंट में इंडिया, पाकिस्तान यानी कि मुस्लिम और हिंदू इकट्ठे रह रहे थे। जब मुसलमान और हिंदू इकट्ठे रह रहे थे उसके बाद 1947 का टाइम पीरियड आया, पार्टीशन हो गई, पाकिस्तान एक सेपरेट कंट्री बन गई, इंडिया एक सेपरेट, पाकिस्तान में मुस्लिम्स थे, इंडिया में हिंदू थे। क्लियर? अब पार्टीशन के बाद क्या हुआ, कुछ औरतों को जो कि मुस्लिम औरतें हैं उनको अबडक्ट कर लिया गया, अगवा कर लिया गया और वो कहाँ है, हिंदू हिंदुस्तान में। कुछ हिंदू औरतों को जो कि इंडियन औरतें थी उनको अबडक्ट किया गया, अगवा किया गया, वो कहाँ पे हैं, पाकिस्तान में। ठीक है, ऐसा कुछ सीन बना उस टाइम पीरियड पे। यानी कुछ हिंदू माइग्रेशन करके पंजाब, क्योंकि पंजाब जो था वो पाकिस्तान के पास आ गया था, फिर कुछ हिंदू माइग्रेशन करके जा रहे थे हिंदुस्तान में, तो उस टाइम पे क्या हुआ, कुछ हिंदू औरतें यहाँ पे ही रह गई। इस तरह से जब कुछ मुसलमान औरतें माइग्रेशन करके पाकिस्तान में आ रही थी तो वो कुछ वहाँ पे ही रह गई, और जो रह गई उनको एक्सप्लॉइट किया गया, मार्जिनलाइज किया गया, सब्जुगेट किया गया, उनके उनको फिजिकली अब्यूज़ किया गया, रेप किया गया। और यही चीज़ स्टोरी में बताई जाएगी, यही इसका हिस्टोरिकल कॉन्टेक्स्ट है, यही बैकग्राउंड है। ठीक है, तो हमारी स्टोरी जो है वो शुरू होती है 1947 के कुछ टाइम बाद, और जो प्लेस दिखाई गई है वो मोहल्ला शकूर प्लेस है, जगह है। मोहल्ला शकूर में क्या होता है कि जब पार्टीशन हुई उसके बाद कई लोगों के दिल टूटे, कई लोगों को तकलीफ़ सहना पड़ी, तो जगह जगह मूवमेंट शुरू हो गई, कमेटियां बन गई। और कमेटी का पर्पस क्या था, उन कमेटीज़ का पर्पस था फिर से बसाओ। और ये जो फिर बसाओ कमेटी थी, यानी कि फिर से बसाओ कमेटियाँ थी, इन्होंने शुरू शुरू में किसके ऊपर काम किया? इन्होंने जो रेफ्यूजीज़ थे उनके लिए काम किया, उनके कैंप्स के लिए काम किया, ज़मीनों के लिए काम किया, दोबारा से घर बनाने के लिए काम किया, कारोबारों के लिए काम किया, मतलब different kind of task perform किए। लेकिन किसी ने भी, क्योंकि जब पार्टीशन हुई थी तो अबडक्शन ऑफ विमेन हुई थी, किसी ने भी इसके बारे में काम नहीं किया था। तो फिर एक कमेटी बनाई गई जिसका काम था दिल में बसाओ, यानी कि rehabilitate them in your heart, उनको अपने दिल में बसाओ। हुआ क्या था, जो औरतें थी जिनको अगवा किया जाता था, उन औरतों के अगवा होने के बाद जब वो औरतें वापस आती थी तो लोग उनको रिस्पेक्ट के साथ नहीं देखते थे। कई लोग कहते थे कि तुम्हें जब रेप किया गया तुम शर्म से मर क्यों नहीं गई। कई लोग कहते थे कि तुमने खुदकुशी क्यों नहीं कर ली, और कई लोग उनको अपनी फैमिली का पार्ट बना लेते थे। इसीलिए ये rehabilitate them into your heart, यानी कि उनको फिर से दिल में बसाओ की ये कमेटी बनाई गई। इस कमेटी के जो चेयरमैन थे वो सुंदरलाल बने, इनको ग्यारह वोट मिले थे। सुंदरलाल चेयरमैन क्यों बने? बेसिकली सुंदरलाल ये वो करेक्टर हैं जिनकी शादी Lajwanti से हुई थी। Lajwanti वही जो कि हमारा टाइटल है स्टोरी का। अब Lajwanti को मोहल्ले में सब के सब लाजो कहा करते थे, और जो विमेन एबडक्ट हुई थी, जिनको गवाह किया गया था, अगवा किया गया था, सॉरी किडनैप किया गया था, उनमें सुंदरलाल की बीवी Lajwanti भी शामिल थी। तो क्योंकि इन्होंने अपनी वाइफ को खोया था, that is why लोगों का ये मानना था कि जो सुंदरलाल हैं वो इस कमेटी को ज़्यादा बेहतर चला सकते हैं, क्योंकि he is also suffering from this kind of pain. वो भी इसी किस्म की पेन से गुजर रहे हैं, इसी किस्म के ट्रॉमा से गुजर रहे हैं, इन्होंने भी अपनी बीवी को खोया है। तो इसीलिए लोगों का ये मानना था कि जो सुंदरलाल हैं वो ज़्यादा सूटेबल हैं इस काम के लिए, इस कमेटी के लिए, और वो ज़्यादा मेहनत भी करेंगे इस कमेटी के लिए। ये कमेटी ना एक गीत गाया करती थी, एक सॉन्ग गाया करती थी, वो है हथ लाया कमला नी लाजवंती Lajwanti दे बूटे। यानी जो Lajwanti का फूल है वो बहुत ही नाजुक होता है, जब उसको हाथ लगाया जाए तो वो साथ ही मुरझा जाता है, टूट जाता है, बिखर जाता है। इस स्लोगन का मतलब मतलब ये होता है, और ये सॉरी गाने का मतलब ये था। और ये गाना क्यों गाया करते थे? बताया करते थे कि जो इंसान के दिल है वो भी नाजुक है, उनको भी हाथ लगाओ तो वो भी टूट जाते हैं। इंसान के दिल जब तकलीफ़ से गुजरते हैं तो वो भी बिखर जाते हैं, टूट जाते हैं। इस तरह से ही बताया जाता था कि जो औरतें हैं जिनको अबडक्ट किया गया है, इन्होंने भी बहुत पेन फील की है, इन्होंने भी बहुत ट्रॉमा देखा है अपनी लाइफ के अंदर, सफरिंग्स देखी है अपनी लाइफ के अंदर, इनके भी दिल नाजुक है, तो इनको छोड़ो मत। औरतें जो है वो Lajwanti के फूल की तरह की होती हैं, इनको अपना लो। तो ये रोज़ ये गीत गाया करते थे, रोज़ ये सॉन्ग गाया करते थे, स्पेशली रसालू एंड नेकी राम। ये रसालू और नेकी राम जो है ये भी इस rehabilitate them in your heart committee के मेंबर्स थे। और जो लाइन मैंने अभी पंजाबी में बोल के आपको बताई थी, जिसकी मैंने उर्दू में बताई, उसकी इंग्लिश है the leaves of Lajwanti wither with touch of human hands, कि जो Lajwanti के फूल है जब ह्यूमन के हाथ उनको लगते हैं तो उनसे वो बिखर जाते हैं। और जब सुंदरलाल ये गाना सुनता, ये लाइन सुनता, तो वो उदास हो जाता, अपनी Lajwanti, अपनी बीवी को याद करने लग पड़ता। लेकिन ही वॉज हेल्पलेस, वो हेल्पलेस था, कुछ भी नहीं कर सकता था। एनी how उसने पब्लिक सर्वेंट बन गया, पब्लिक सर्विस शुरू कर दी, लोगों को अगेन एंड अगेन जो विमेन होती हैं उनकी इम्पोर्टेंस याद दिलाना शुरू कर दी। और ये कंपनी, ये जो सॉरी कमेटी थी, ये कमेटी ये भी कहती थी कि अबडक्ट होने के बाद जब भी कोई औरत वापस आती है, नॉर्मल ज़िंदगी जीना चाहती है, तो उसे जीने दो, उसे और तकलीफ़ मत दो, उसे ना पूछो कि क्या हुआ था तुम्हारे साथ, तुमने कैसे ज़िंदगी गुजारी, सो ऑन, ये वाले सवाल मत पूछो। और थ्रू एंड थ्रू सुंदरलाल ये भी सोचता था कि Lajwanti कहाँ होगी। ये सुंदरलाल अपने इमोशंस आप देख रहे हैं, अपनी फीलिंग्स की देख रहे हैं अपनी वाइफ के लिए कि कितना उसको रिकॉल कर रहा है, कितना उसको याद कर रहा है। लेकिन यही सुंदरलाल ऐसा हस्बैंड था जिसने अपनी Lajwanti के साथ पास्ट में बहुत ज़्यादा ह्यूमिलिएटेड बिहेवियर किया। ये एक अब्यूजिव हस्बैंड था जो अपनी बीवी को अगेन एंड अगेन मारा करता था, हर हर बात पे मारा करता था जब Lajwanti इसके पास थी तब। और Lajwanti को पता था कि जो मर्द हैं वो औरतों पे हाथ ही उठाते हैं। और Lajwanti वही औरत थी जिस जो अपने दोस्तों को कहा करती थी कि मैं शहर के आदमी के साथ शादी नहीं करूँगी क्योंकि मेरी कमर बहुत पतली है और उनके जूते बहुत मोटे होते हैं। मीन्स उसे पता था कि मर्द जो है वो जूतों से मारते हैं औरतों को। अब जब Lajwanti ये कहती थी, लेकिन Lajwanti के साथ क्या हुआ, जब Lajwanti ने सुंदरलाल को देखा तो देखते साथ ही प्यार हो गया, दोनों की शादी हुई। तो शादी के बाद जो सुंदरलाल था वो शहर का आदमी था और इसको Lajwanti को हर हर बात पे मार पड़ा करती थी। मीन्स टू से that कि पास्ट में बड़ा ह्यूमिलिएटेड बिहेवियर रहा है सुंदरलाल का Lajwanti के साथ। जब पास थी तब कदर नहीं की, जब दूर चले गई तो अब उदास हुआ बैठा और उसको बहुत ज़्यादा याद करता है, रोता है और पछताता है और हर टाइम पे सोचता है कि Lajwanti पता नहीं कहाँ होगी, पता नहीं कैसी होगी, क्या उसकी हालत होगी। विश करता है कि वो उसके पास दोबारा वापस आ जाए तो उसका वो बहुत ज़्यादा ख्याल रखे, कभी वो उसको मारेगा नहीं, कभी उसको पीटेगा नहीं।
तो एनी हाउ कमेटी चल रही थी, rehabilitate them in your heart, उनको अपने दिलों में बसाओ। अब जब ये कमेटी चल रही थी तो ये मुल्ला शकूर वाली नाम की जगह पे चल रही थी। यही कमेटी जगह जगह जाकर इस कमेटी के लोगों ने इस मूवमेंट को बढ़ाना शुरू कर दिया। इस स्लोगन को भी जो इनका था कि दिलों में बसाओ, ये स्लोगन को भी सॉरी हाँ, हाँ, जगह सॉरी फैलाना शुरू कर दिया। इनके पास ही एक और इलाका था जहाँ पे ज़्यादातर हिंदू रहते थे और वहाँ पे उनका लीडर था नारायण। नारायण बाबू ये जो लीडर था बेसिकली ये अगेंस्ट था इस कमेटी के, क्योंकि इसका मानना था
कि इनकी किताब में लिखा है।
कि एक मछली वाला था, मछली वाली के जो वाइफ थी उसको किसी ने काइंड ऑफ रेप किया तो मछली वाले ने उस वाइफ को अपने घर से निकाल दिया। जब निकाला तो एक राजा ने भी मछुआरे की बात सुनी और सुनकर मतलब वो यहाँ पे राम एंड सीता का जो इंसिडेंस है वो कोट कर रहा है कि रावण ने सीता को अबडक्ट किया था, उसको रेप किया था, उस बेस पे राम ने जब मछली वाले की बात सुनी तो उसको निकाल दिया था। ये वाला इंसिडेंट कोट कर रहा था नारायण जो कि मंदिर में लोगों को कथा पढ़ा रहा था उस टाइम पे। जब ये इंसिडेंट कोट कर रहा था उस टाइम पे जो सुंदर लाल है उसको गुस्सा आ गया, क्योंकि पंडित यहाँ पे कहना चाह रहा था कि जिन औरतों को रेप किया जाता है उन औरतों के साथ नहीं रहना चाहिए, उन औरतों को घरों से निकाल देना चाहिए, उनको दिलों में नहीं बसाना चाहिए। पंडित यहाँ पे ये मैसेज कन्वे करना चाह रहा था, ये जो लीडर था इनका Narayan Bau. On the other hand Sundar Lal कह रहा था कि नहीं ऐसा नहीं है। सुंदर लाल को ये सुनकर गुस्सा आया और सुनकर वहाँ पे उसने गुस्से में रिस्पॉन्स दिया कि औरतों के हाथ तो बहुत, जो दिल होते हैं बहुत नरम होते हैं, उनके साथ जो किया जाता है उनमें उनका क्या कसूर होता है, वो तो इन सब इन सब की रिस्पॉन्सिबल नहीं होती जो उनके साथ एक्सप्लोइटेशन की जा रही है, जो उनको रेप किया जा रहा है, वो तो विलिंगली कुछ भी नहीं करती है ऐसा। तो ये कुछ आर्ग्यूमेंट्स दिए सुंदरलाल ने वहाँ पे और अपने कमेटी के मैसेज को इन्होंने वहाँ पे लोगों तक पहुँचाया। अब इसके बाद क्या हुआ, इसके बाद कुछ अबडक्टेड वुमेन थी वो उनको लाया जा रहा था। होता क्या था कि ये बाउंड्री है, यानी कि वाघा बॉर्डर है, उस बाउंड्री के एक साइड पे मुस्लिम विमेन होती है, दूसरी साइड पे इंडियन विमेन होती हैं। तो विमेन को एक्सचेंज किया जाता था, जो मुस्लिम वुमेन है उनको पाकिस्तान लाने के लिए जो इंडियन वुमेन है उनको इंडिया भेजा जाता था। यानी कि अगर पांच औरतें पाकिस्तान के अंदर रह रही हैं उनको इंडिया भेजा जा रहा है जो कि हिंदुस्तान से बिलोंग करती हैं, तो फिर हिंदुस्तान वाले पांच औरतें जो कि मुसलमान हैं पाकिस्तान से बिलोंग करती हैं तो उनको पाकिस्तान भेजेंगे। यानी कि एक हाथ दे और एक हाथ ले वाला काम होता था। तो ऐसा ही था। तो मिस मृदुला साराभाई, ठीक है, ये काम करती थी विमेन के एक्सचेंज का। ये अबडक्टेड विमेन को उनकी अपनी कंट्री के अंदर लेके आया करती थी और जो औरतें होती थी वो अपनी फैमिली का इंतज़ार कर रही होती थी। अब जब औरतें अपनी कंट्री में वापस आ गई तो उस टाइम पे जो फैमिली के रिस्पॉन्स थे वो कुछ इस तरह के होते थे, वो कहते तुम इधर ही उधर ही क्यों नहीं मर गई।
तुमने खुदकुशी कर लेनी थी, तुमने आ, तुम आई क्यों, तुम वापस क्यों आई, मतलब वियर्ड काइंड ऑफ रिस्पॉन्स। और कुछ जो थे वो एक्सेप्ट कर लेते थे। अब होता क्या था कि जब ये मिस मृदुला औरतों को लेकर आई थी, उस टाइम पे सुंदरलाल ने भी Lajwanti की तलाश की थी। आखिरी औरत तक वो देखता रहा था, लेकिन वहाँ पे Lajwanti प्रेजेंट नहीं थी। एनी how Lajwanti नहीं थी, सुंदरलाल बड़ा उदास हुआ और फिर से वो अपनी कमेटी की एक्टिविटीज़ के अंदर इंडल्ज हो गया। और ऐसा इंडल्ज हुआ, बहुत ज़्यादा इसने काम करना शुरू कर दिया कमेटी पे। फिर कालका प्रसाद नाम का एक लॉयर था, उसने भी स्पीच की, वहाँ पर डिफरेंट लोगों ने सॉन्ग गाया, वही सॉन्ग जो मैंने आपको पहले बताया था। फिर आ, मतलब इस मूवमेंट के ऊपर, इस कमेटी के ऊपर बहुत ज़्यादा काम होने लग पड़ा और काफ़ी लोगों ने काफ़ी औरतों को एक्सेप्ट भी करना शुरू कर दिया था। फिर एक दिन लालचंद नाम का एक पर्सन आया और उसने आके कहा, मुबारक हो, मैंने लाजो भाभी को देखा है। ये आया किसके पास था? सुंदरलाल के पास। तो सुंदरलाल कहता है, तुम्हें कैसे पता वो लाजो भाभी है, यानी कि Lajwanti है? तो ये बताता है, मैंने उनके तिल देखे जिससे मैंने उनको रिकॉग्नाइज कर लिया। एनी how Lajwanti जो है वो कहाँ पे होती है, ये भी उसे पूछता है, तुमने इसको कहाँ पे देखा? वो कहता है, मैंने Lajwanti को वाघा पे देखा था। कहता वहाँ पे सोलह विमेन को एक्सचेंज किया जा रहा था, सबकी सब ओल्ड एज्ड विमेन थी और जो ओपोनेंट थे जो इनको एक्सचेंज कर रहे थे उन्होंने कहा था ये तो सबकी सब ओल्ड वुमेन है, हम इनका क्या करेंगे। तो आगे से उनमें से एक जो था ऑफिसर, उसने बोला कि तुम्हें इसमें ये लड़की नहीं नज़र आती, यानी कि Lajwanti थी वो लड़की, ये तो ओल्ड नहीं है और इसके बराबर कोई भी औरत और हो नहीं सकती क्योंकि Lajwanti बहुत खूबसूरत थी। अब Lajwanti की खबर सुन के जो सुंदरलाल है वो तो बहुत ही खुश होता है और on the other hand Sundarlal जो था वो अमृतसर जाने की प्लानिंग कर रहा था। फिर इसे पता लगता है कि Lajwanti जो है वापस आ चुकी हुई है और सुंदरलाल फिर Lajwanti को लेने के लिए जाता है। जब वो Lajwanti को लेने के लिए जाता है तो देखता है Lajwanti का कलर काफ़ी फेयर हो चुका है, वो काफ़ी हेल्दी हो चुकी हुई है। तो ऐसा लगता है शायद जो थी ना Lajwanti बहुत खुश थी। और फिर सोचता है Lajwanti अगर वहाँ पे इतनी खुश थी फिर वापस क्यों आई? फिर ये सोचता है शायद वहाँ की गवर्नमेंट जो उन्होंने ज़बरदस्ती करके इनको यहाँ पे भेज दिया हुआ है। हालांकि वो ये नहीं पहचान पाता कि Lajwanti का जो चेहरा था वो जर्द हो चुका था, सफ़ेद नहीं, यानी कि जर्द हो चुका था तकलीफ़ से। वो परेशान थी, वो तकलीफ़ के अंदर थी। और Lajwanti को खौफ था कि उसका शोहर पहले उसे मारता था, लेकिन अब जो है ये किसी और इंसान के साथ रह कर आई है जिसने इसको रेप किया है, तो अब पता नहीं क्या करेगा। एनी how शोहर उसको नहीं मारता, शोहर उसको यानी कि जो सुंदर लाल है वो Lajwanti को अपने साथ घर लेके आता है और अब वो उसको देवी कहता है। जब भी उसे देवी कहता है Lajwanti बड़ा खुश होती है कि जिस तरह वो पागल हो जाएगी खुशी से। और Lajwanti जो अपनी पेन वाली सफरिंग वाली लाइफ गुजार के आई थी वो सारी लाइफ शेयर करना चाहती थी सुंदरलाल के साथ, लेकिन
सुंदरलाल उसे वो पुरानी बातें डिस्कस करने के लिए रोक देता था, मतलब पुरानी बातें डिस्कस नहीं करना देता था और कहता था कि
जो बातें बीत गई हैं उन्हें छोड़ दो, जो गुजर गई हैं उन पे बात ना करो।
यानी वो अपने पेन्स को शेयर करना चाहते थे, लेकिन सुंदरलाल अवॉइड करता था। बस एक दिन सुंदरलाल ने पूछा, जिस शख्स के साथ तुम थी उसका नाम क्या था? और फिर Lajwanti ने बताया, जुम्मा उसका नाम था। और फिर वो पूछता, क्या वो तुम्हें मारता तो नहीं था? इसने कहा, नहीं, वो मुझे नहीं मारता था। इसके अलावा वो कोई भी बात उससे पूछता नहीं था और उसने बात वहाँ पे ख़त्म कर दी। कहता है, I do not want to know anything, मैं कुछ भी नहीं जानना चाहता। और ये अपने बातें शेयर करके अपनी पेन को कम करना चाहती थी, अपने दुख को कम करना चाहती थी। और एनी हाउ अब ये Lajwanti नहीं रही थी, अब ये देवी बन चुकी थी। इससे बहुत ज़्यादा प्यार के साथ ट्रीट किया करता था इसका हस्बैंड। और ये सोचती है कि अब ये कभी भी अपनी पुरानी केयर फ्री लाइफ नहीं गुजार पाएगी और कभी भी इसका हस्बैंड इसको नहीं मारेगा, यानी कि अपनी उस लाइफ को भी रिकॉल करती है। और क्योंकि अब ये देवी बन चुकी है इंस्टेड ऑफ Lajwanti, तो ये सोचती है कि देवी बन के अपनी ज़िंदगी तो गुजार रही है, लेकिन इसके जो अंदर के इमोशंस है, जो पेन है, सफरिंग है, इसने कभी किसी से शेयर नहीं की, ना ये कर पा रही है। तो इसका मतलब क्या है, she is a dead body, जीती जागती मुर्दा इंसान बन चुकी हुई है। तो यहाँ पे इम्पोर्टेंस ऑफ शेयरिंग भी बताई गई कि जब शेयरिंग करते तो शेयरिंग करने से इंसान का दिल भी हल्का हो जाता है और स्टोरी एंड हो चुकी हुई है, इंसान का दिल भी हल्का हो जाता है और शेयरिंग करने से इंसान के पेन भी कम हो जाते हैं और शेयरिंग करने से आपका लगाव भी होता है और दुख भी कम हो जाता है। तो ओवरऑल स्टोरी जो है वो वुमेन की अबडक्शन के बारे में थी, उनकी मार्जिनलाइजेशन के बारे में थी, एक्सप्लॉयटेशन के बारे में थी और बताया गया कि जब कोई चीज़ आपके पास होती है तो आप किस तरह से उसको निगलेक्ट कर देते हो और जब वो आपसे दूर हो जाती है फिर आपको उसकी कदर होती है। इसमें हॉरर्स ऑफ पार्टीशन दिखाई गई, मतलब जितना भी क्रुएलिटी थी इंसान की वो दिखाई गई कि इंसान जो है वो बहुत क्रूएल होता है, वो जुल्म करता है, इंसान का दिल नाजुक होता है, सेंसिटिव होता है। एक औरत बहुत नाजुक होती है, वो भी एक फूल की तरह की होती है, उसको हाथ लगाओ तो मुरझा जाती है। और जैसा कि स्टोरी में देखा कि अब वो Lajwanti नहीं रही, यानी कि वो फूल की तरह नहीं रही, अब वो देवी बन चुकी हुई है, एक स्ट्रॉन्ग विमेन बन चुकी हुई है जो कि अंदर से टूट चुकी है। अब उसके पास टूटने के लिए कुछ बचा ही नहीं है और अब वो बस दुनिया के अंदर ज़िंदगी गुजार रही है। That's all. तो I hope कि वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रही होगी। वीडियो पसंद है वीडियो को लाइक भी करिएगा, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा और जो लिंक है राइटर का आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, उसके ऊपर क्लिक करके राइटर को लाजमी सुन लीजिएगा। Stay tuned with us, take care.